उन्हीं स्वनामधन्य आदित्य मामा का एकाएक ट्रांसफ़र हो गया था और माँ परेशान हो रही थी कि अब कैसे क्या होगा। उस दिन माँ शाम को दफ्तर से लौटकर चाय पी रही थी। मैं और दीदी भी उनका साथ दे रहे थे। पापा उसी समय बाहर से लौटे। पापा का कहीं भी आना जाना इतना चुपचाप होता था कि घर में कोई गहमा गहमी नहीं होती थी। मैंने ही आवाज़ देकर उन्हें चाय के लिए टेबल पर बुला लिया। बाएं हाथ से अपना कप उठाते हुए दाएं हाथ से उन्होंने जेब से कुछ निकाला और माँ के सामने रखते हुए बोले, ये कुछ रुपये हैं, रेखा की शादी के लिए रख छोड़े थे। शिखा की करोगे तब भी कुछ देने की कोशिश करूँगा। मैंने नज़र उठाकर देखा, बैंक ड्राफ्ट था पंद्रह हजार का, माँ के नाम। हम सभी स्तब्ध थे। पापा जो इतने बेचारे से थे, छोटी मोटी फरमाइशें लेकर भी जिनके पास जाते संकोच होता था, वे इतनी रकम एक साथ दे सकते हैं, उनका इतना बड़ा बैंक बैलेंस होगा, यह कभी सोचा भी नहीं था। सच तो यह है कि उनका इस प्रकार तटस्थ भाव से रुपये देना बड़ी अजीब सी बात थी, पर इस पर हमने गौर ही नहीं किया। बचपन से ही जब भी कुछ करने की कल्पना की है, जहन में माँ की तस्वीर ही उभरी है। घर का माहौल ही ऐसा बन गया था। पापा का जो भी योगदान था वह इतना मौन होता था कि कभी सतह पर आया ही नहीं। इस स्थिति को माँ ने ही जन्म दिया था। सारी समस्याओं की सलीब कंधे पर उठाकर वे अकेले ही घूमती रही। उनकी बातचीत का लहजा तक मैं से भरपूर हो गया था। मैंने बच्चों का एडमिशन करवाया, मैंने ट्यूटर से बात की, मैंने वाइट वॉश कराया, मैं डिस्टेम्पर करवाऊंगी, मैंने अमुक लड़का रिजेक्ट किया, मैंने ये रिश्ता पक्का किया। घर, परिवार, बच्चे, कोई भी विषय हो, पापा को साथ लेकर उन्होंने कभी सोचा ही नहीं। शादी भी उन्होंने अपने बलबूत पर तय की थी, पर उनका आत्मविश्वास डगमगाने लगा था। संकट की इस घड़ी में पापा उन्हें देवदूत से लगे हो तो आश्चर्य नहीं। पंद्रह हजार कोई बड़ी रकम नहीं थी, पर उसी के सहारे वे पापा को पा गई थी। पहले बार उन्हें लगा कि हमारी बेटी की शादी है। पूरे विवाह समारोह में वे पापा पर इस तरह निर्भर रही कि देखकर अच्छा लगा। पहली बार लगा कि पापा बहैसियत पापा इस घर में है।
दीदी पता नहीं कैसी होती जा रही थी। घर में इतनी इतनी बातें हो रही हैं, पर उन्हें जैसे किसी से कुछ सरोकार ही नहीं। उनके ससुराल से रोज़ अजीब अजीब प्रस्ताव चले आते हैं। सुनते ही हर कोई रोष से उबल पड़ता है, पर उन पर कोई असर नहीं होता। वे एक शहीदाना भाव चेहरे पर ओढ़े चुपचाप हमारी भागदौड़, हमारी परेशानियां देखती रहती है। सबसे ज़्यादा हैरत तो उस दिन हुई जिस दिन मकान की रजिस्ट्री हुई थी। वह घर या मकान हम लोगों के लिए सिर्फ ईंटें गारे की इमारत तो नहीं है। इससे हमारी जाने कितनी भावनाएं जुड़ी हुई हैं। यह दादी माँ की एकमात्र निशानी है, उनके गाढ़े पसीने की कमाई है। कठिन से कठिन समय में भी पापा ने इसे हाथ नहीं लगाया था, पर दीदी की शादी में यह भी हो गया। उसे बैंक के पास रहन रखने का सुझाव आदित्य मामा ने ही दिया था। सुनते ही मेरे कलेजे पर तो सांप लौट गया था। रजिस्ट्री पेपर्स पर हस्ताक्षर करते हुए पापा की आंखें छलछला आई थी, पर दीदी के चेहरे पर विषाद की एक रेखा भी नहीं उभरी। वे जड़वत बैठी रही, जैसे यह सारी उठापटक किसी और के लिए हो रही हो। दिनों दिन एक अबूझ पहेली बनती जा रही है वह। अभी पिछले मंगलवार की बात है, मैं बड़े मनोयोग से स्काईलार्क का अप्रिसिएशन लिख रही थी। दूसरे दिन ट्यूटोरियल था। हमेशा अच्छे से अच्छा लेने का मेरा नियम था। आज भी मैं अपनी सारी प्रतिभा उंडेल कर लेख को अधिक से अधिक जीवंत बनाने का प्रयास कर रही थी, पर दीदी के कारण सब गड़बड़ हो रहा था। उन्होंने तो इस दिनों पढ़ने पढ़ते लिखते की छुट्टी कर रही थी। मज़े से आराम कुर्सी पर लेटी गुनगुना रही थी। हाथ में नीटा मस्केट की कोई नॉवेल थी। तिपाई पर मसूरी से आया ताज़ा पत्र पड़ा हुआ था। मसूरी ने इन दिनों पत्रों को तांता लगा हुआ था, जैसे कार्तिक इतने दूर से भी अपनी गिरफ्त ढीली नहीं करना चाहती। दीदी नियम से पत्रों का उत्तर देती है और फुर्सत से बैठकर दर्द भरे गीत गाया करती है। उनकी यह संगीत साधना ही कभी कभी सिरदर्द बन जाती है। अब भी मेरा मन हुआ कहूँ, दीदी प्लीज़ थोड़ा तो रहम करो, माना आप बहुत बड़ी डांसर है, पर गाना आपके बस का नहीं है, इसे हम गरीबों के लिए छोड़ दो।